तो हे गाइस, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम है भूषण और आप मुझे देख रहे हो यूट्यूब BhushanDroid पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सब बात करने वाले उन फ़ोन्स के बारे में जो कि आपको मिलने वाले हैं पंद्रह हज़ार से भी कम प्राइस में, ठीक है। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपको सब पता चल जाएगा कि इसमें कितनी रैम है, कितनी स्टोरेज है एंड कौन सा आपके लिए सही हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं Realme Narzo 20 की। तो इसके अंदर गाइस आपको देखने मिल जाती है चार जी बी की रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जी बी की जो होती है स्टोरेज होती है। गाइज यहाँ की अगर कुछ स्पेसिफिकेशंस की मैं बात करूँ तो इसकी जो स्क्रीन साइज़ होती है जो लगभग 6.52 इंचेस की स्क्रीन साइज़ आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है, जो कि एच डी डिस्प्ले के साथ आती है। एंड अगर हम कैमरा की बात करते हैं यहाँ पे तो 48 megapixel, 8 megapixel and 2 megapixel कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे कैमरा देखने मिल जाता है। एंड अगर मैं बात करूँ फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट कैमरा जो होता है वो लगभग 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा होता है एंड 6000 एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी आपको इसके अंदर गाइस देखने मिल जाती है। मीडियाटेक का Helios G eighty five processor guys आपको इसके अंदर जो है वो देखने मिल जाता है गाइस, ठीक है। तो ये वाला भी फ़ोन भी एक, एक अच्छा फ़ोन हो सकता है आपके लिए। अगर आप परचेस करना चाहते हो तो इस फ़ोन को आप ज़रूर से ध्यान में रख सकते हो। सभी फ़ोन्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मिल जाएगी, तो आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। अगला फ़ोन जो यहाँ पे आता है वो है Redmi Note 10S। Redmi Note 10S guys, तो इसके अंदर आपको छः जी बी की रैम मिलती है एंड साथ में सिक्सटी फोर जी बी की आपको स्टोरेज यहाँ पे देखने मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, ठीक है, एंड सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है, जो कि अपने आप में ही एक बढ़िया सी चीज़ है, सिक्सटी फाइव एम पी का क्वाड कैमरा, ठीक है गाइस। और अगर यहाँ इसकी बात करते हैं, आपको गाइस इसके अंदर देखने मिल जाता है फुल एच डी का डिस्प्ले, ठीक है, एमोलेड डॉट डिस्प्ले इसके अंदर होता है, जिसकी साइज़ होती है लगभग six point five, six point four three inches की साइज़ हो जाती है इसकी। कैमरा के बारे में तो मैंने तो आपको बता दिया है ऑलरेडी, ठीक है गाइस। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ चार्जर की, तो इसके अंदर आपको थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर देखने मिल जाता है, जो कि आपके डिवाइस में आपकी डिवाइस को सबसे फास्ट यहाँ पे चार्ज करेगा, ठीक है दोस्तों। बाद में अगर हम बात करते हैं इसकी बैटरी की, तो इसकी जो बैटरी होती है वो लगभग फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी इसके अंदर आपको देखने मिल जाती है, जो कि अपने आप में एक बढ़िया सी चीज़ है। मीडियाटेक का हीलियोस जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है, जो कि ऑक्टा कोर होता है गाइस, एंड 2.05 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड आपको इसके अंदर मिल जाती है गाइस, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा सा डिवाइस आपके लिए हो सकता है, आप इसे ध्यान में रख सकते हो जब आप परचेस करने जा रहे हो तब। अगला डिवाइस यहाँ पे जो निकल के आता है गाइस वो है सैमसंग गैलेक्सी का एम थर्टी टू। तो ये वाला डिवाइस भी आप अगर परचेस करना चाहो तो ये परचेस आप कर सकते हो गाइस, क्योंकि ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा डिवाइस है। तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसके अंदर आपको मिल जाती है चार जी बी की रैम होती है एंड सिक्सटी फोर जी बी का आपको इसके अंदर स्टोरेज देखने मिल जाता है, ठीक है, जो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है इसी प्राइस के प्राइस रेंज में। एंड यहाँ पे अगर मैं और कुछ बात करना चाहूँ जैसे कि इसकी स्क्रीन साइज़ वगैरह की, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो इसका अंदर आपको जो है वो सुपर एमोलेड स्क्रीन मिल जाती है, ठीक है। नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता है, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एंड कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे sixty four megapixel, eight megapixel, two megapixel and two megapixel, तो कुछ इस तरह से आपको क्वाड कैमरा सेटअप यहाँ पे गाइस देखने में मिल जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सी बात यहाँ पे होती है इस फ़ोन की, जो कि है Samsung Galaxy M32। तो इसके अंदर भी आपको वेरिएंट्स मिल जाएंगे, तो इसका लिंक जो परचेस लिंक्स होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप अगर परचेस करना चाहो तो वहाँ से भी गाइस आप इसे जो है परचेस कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। एंड यहाँ पे और अगर उसके स्पेसिफिकेशंस अगर मुझे कुछ बताने होंगे तो इसके अंदर मैं बता सकता हूँ कि इसके अंदर जो बैटरी आपको देखने मिल जाती है वो होती है छः हज़ार एम ए एच की बैटरी इसके अंदर गाइस आपको देखने मिल जाती है हमारे इस डिवाइस के अंदर जो है सैमसंग गैलेक्सी का एम थर्टी टू वाला डिवाइस गाइस, ठीक है। इसके प्रोसेसर की अगर मैं बात करूँ तो मीडिया हीलियोस जी एटी प्रोसेसर आपको इसके अंदर देखने मिल जाता है, जो कि अपने आप में एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सा प्रोसेसर यहाँ पे है, ठीक है दोस्तों। तो ये बात तो हो गई अपनी सैमसंग गैलेक्सी की। इसके बाद में जो अगला फ़ोन हमारे पास आता है वो है Realme 8। तो Realme 8 में आपको क्या देखने मिल जाता है, तो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन आपको इसके अंदर देखने मिल जाता है गाइस, जो कि होता है सेवन ट्वेंटी जी। अगर मैं कैमरा कैमरास की यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो sixty four megapixel, eight megapixel, two megapixel and two megapixel, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे जो है कैमरास देखने मिल जाते हैं। स्क्रीन साइज़ की अगर मैं बात करता हूँ तो सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की स्क्रीन साइज़ आपको यहाँ पे मिलती है एंड पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे बढ़िया बढ़िया से फ़ोन है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। फ़ोन स्टैंड बाय टाइम की अगर मैं बात करूँ तो लगभग अठारह घंटे का फ़ोन स्टैंड बाय टाइम मिल जाता है एंड फास्ट चार्जिंग भी ये जो है सपोर्ट करता है। अगर अगला डिवाइस जो यहाँ पे आता है वो है Realme Narzo 20 Pro, जिसके अंदर आपको छः जी बी की रैम मिलती है एंड सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज मिल जाता है। इसकी अगर मैं बात करना चाहूँ तो चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी मिलती है, सिक्स पॉइंट फाइव टू इंचेस का आपको स्क्रीन डिस्प्ले साइज़ मिलती है, सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल मेमोरी मिलती है, जो कि आप एक्सपांड कर सकते हो टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक। कैमरास की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो forty eight megapixel, eight megapixel, two megapixel, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे जो है कैमरास देखने मिल जाते हैं। एंड सिक्सटी फाइव वैट का सुपर डार्ट चार्जर आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। तो अगर आप इन इसमें से कोई भी एक प्रोडक्ट परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको सभी प्रोडक्ट्स के लिंक मिल जाएंगे एंड ये सभी के सभी बस पंद्रह हज़ार के नीचे है गाइस, ठीक है। तो आप अगर परचेस करना चाहते हो तो नीचे से लिंक्स आप देख सकते हो, वहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हो। एंड अगर आपको चाहिए दस हज़ार के नीचे वाले फ़ोन्स, बीस हज़ार के नीचे वाले फ़ोन्स, तो वो भी हम आपके लिए यहाँ पे लेकर के आएंगे। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए एंड मैं आप सभी को मिलता हूँ अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए गाइस आप सभी का काफ़ी ज़्यादा शुक्रिया।